Good morning dear students. इस क्लास के तहत सभी विद्यार्थी जो English Grammar में वर्ड पावर हम पढ़ते हैं उसमें एक बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर है जिसे आपको प्रिपेयर करने की ज़रूरत पड़ती है, तैयार करने की ज़रूरत पड़ती है, और वो चैप्टर है आपका वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन। ठीक है, इसी को वर्ड सब्स्टिट्यूशन भी बोलते हैं या वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, मतलब जैसे कहते हैं अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। ठीक, जैसे कहा गया कि हम कहते हैं जो मरीजों का इलाज करता है उसे हम क्या बोलते हैं, एक शब्द में बोलना हो तो डॉक्टर बोलते हैं। तो क्या हुआ, अनेक शब्दों का एक शब्द हुआ। जैसे जो विद्यार्थियों को पढ़ाता है, ठीक, अब जो विद्यार्थियों को पढ़ाता है अनेक शब्द हो गया, इसके लिए हमने एक शब्द बताया क्या, अध्यापक। क्लियर हुआ। अब कहा गया वह बच्चा जो स्कूल में पढ़ता है क्या हो गया, स्टूडेंट्स। ठीक, अब ऐसे जैसे आपका क्लास टीचर हो गया, आपका क्या है, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन। जैसे प्लेयर हो गया, क्या, हु प्लेज गेम, जो गेम खेलता है प्लेयर हो गया। जैसे कहा गया सोल्जर्स, सोल्जर्स, बैटलफील्ड, बैटलफील्ड का मतलब क्या, वेयर द वार हैपेंड, जहां पर युद्ध होता है, घटित होता है। ठीक, इसी, इसी को हम क्या बोलते हैं, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन बोलते हैं। मतलब अनेक शब्दों के लिए एक शब्द लिखना वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन कहलाता है। अब इसमें थोड़ा सा हम लोग चैप्टर लिखने से पहले या जानने से पहले कुछ चीज़ें हैं आप लिख लीजिए कि मान लीजिए आपसे पूछता है what is one word substitution, write an essay on it. इस पर एक एसे लिखिए, what is the importance of one word substitution, one word substitution की इंपॉर्टेंस क्या है, तो क्या आप लिखेंगे। देखिए क्या होता है ना, किसी चीज़ की शुरुआत, बिगनिंग जो है हम इंट्रोडक्शन से करते हैं। किससे करते हैं, इंट्रोडक्शन से करते हैं। इंट्रोडक्शन मतलब आप लोग जानते हैं प्रस्तावना होती है किसी चीज़ की। अब जैसे अभी आप लोगों को मैंने जीके में बताया था कॉन्स्टिट्यूशन जब हम पढ़ा रहे थे तो उसमें हमने कहा था प्रस्तावना। ठीक है, प्रस्तावना मतलब क्या होता है, किसी चीज़ का दर्शन होता है, किसी चीज़ की फिलासफी होती है कि उसमें आगे हम किन चीज़ों का उल्लेख करना चाहते हैं। अब यहाँ पर देखिए सबसे पहले ही लिखा गया Shakespeare said. Who is Shakespeare? A great dramatist.
क्या है? A great dramatist of Elizabethan age belong to Britain. मतलब ब्रिटेन का, इंग्लैंड का एक महान नाटककार जो एलिजाबेथन युग का था, जिसकी ग्रेट ट्रेजेडीज मतलब क्या है, फेमस है, वर्ल्ड फेमस है, जिसमें मैकबेथ है, हैमलेट है, किंग लियर है, ओथेलो है, ठीक है। इसके अलावा उसने बहुत सारी चीज़ों को मतलब क्या किया है, उन्होंने लिखा है, जिसमें बेसिकली हम कहते हैं ट्रेजिक कॉमेडी, मतलब एक लिटरेचर की विधा है जिसको कि Shakespeare ने क्या किया, अच्छी तरीके से यूटिलाइज किया और अपना नेम और फेम मतलब कमाया। उन्होंने लिखा, Shakespeare का एक स्टेटमेंट है, उसमें दिया गया है, brevity is the soul of wit, brevity is the soul of wit. What is brevity and what is wit? Wit मतलब जानते हैं क्लेवरनेस होता है, चालाकी जिसको बोलते हैं। हम कह सकते हैं शार्प माइंड, मतलब जैसे कहा कोई एक घंटा लेक्चर दिया, उसको एक शब्द में मतलब एक सेंटेंस में क्या कर देना, डिफीट कर देना, दैट्स कॉल्ड विट, ठीक है। तो जो ब्रेविटी है is the soul of wit, मतलब जैसे कहा किसी चीज के को संक्षिप्त शब्दों में कह देना ही सबसे बड़ी क्या है, बुद्धिमत्ता है। अब आगे लिखा which emphasize how one must be brief and also at the same time lucid, clear, exact and accurate in one's expression. कि कैसे एक व्यक्ति क्लियर, स्पष्ट, एग्जैक्ट मतलब ठीक उसी चीज को अपनी भावनाओं को क्या कर देता है, एक्सप्रेस कर देता है। अपेक्षाकृत किसके, मतलब किसी चीज को घुमा घुमा के कहने से अच्छा सीधे सटीक शब्दों में किसी चीज को बोल देना। देखिए लिखा है Averroes style reveals a confusion, confused mind. मतलब अबरबोस स्टाइल वही कहते हैं किसी चीज को, जैसे हम कहते हैं यूफेमिज्म, अभी आपको बताएंगे, अस्पष्ट, अस्पष्ट बोलना या फ्यूगरेटिव लैंग्वेज क्या करता है, माइंड को कंफ्यूज करता है। बट ऐसा नहीं कि उसका इंपॉर्टेंस नहीं, उसका भी इंपॉर्टेंस है। जैसे कहा गया कनक कनक ते सौगुनी मादकता अधिकाय। अब क्या है, पढ़ने वाला कनक कनक मतलब समझता रहे, कनक मतलब सोना या कनक मतलब धतूरा, वहां तो कंफ्यूज क्रिएट किया गया। जैसे कहा गया he is not in the world, वो इस दुनिया में नहीं है। समझने वाला सोचा कि चंद्रमा पर चला गया, दूसरी दुनिया में।
जबकि ऐसा कुछ नहीं था ना। मतलब ये क्या था, यूफेमिज्म था कि वो अब इस दुनिया में नहीं रहा, इसका मतलब क्या हो गया, मतलब last his breath, take his last breath कह सकते हैं। आगे कहा गया in The Merchant of Venice Bassanio remarks about Gratiano. Bassanio जो है ग्रेसियानो को रिमार्क करता है। Who is Bassanio? The friend of Antonio. अभी आप लोग मर्सी पोएम पढ़ते हैं तो उसमें था, या मर्चेंट ऑफ वेनिस पढ़ते तो उसमें था। कहते हैं Gratiano speaks as infinite deal of nothing, his reasons are as to grain of wheat hide into bushels of chaff. You shall seed all day are you find them, and when you have them they are not worth the search. जैसे कहा गया कि किसी चीज की इंपॉर्टेंस कब तक है, जब तक वो आपके पास नहीं है। जब वो आपके पास हो जाती है ना तो उसकी इंपॉर्टेंस क्या हो जाती, कम हो जाती। जैसे कहा गया जब तक अंग्रेजी नहीं आती बोलना तब तक सोचते हैं, कोई बोलता है सामने वाला तो लगता है कि मैं भी बोलता तो क्या होता, अच्छा रहता। लेकिन जैसे ही बोलने आ जाता है तब लगता है अरे जैसे ही हम हिंदी बोलते हैं, जैसे हम संस्कृत बोलते हैं, जैसे हम अदर लैंग्वेज बोलते हैं, सो द इंग्लिश। आया समझ नहीं? यहाँ पर यही कहने का मतलब है कि अगर कोई चीज़ आपके पास है, एनफ है, आपको उसकी वैल्यू नहीं पता चलती, लेकिन जब आपके पास नहीं होता तो उसकी क्या होती है, वैल्यू पता चलती है। इसी के आगे लिखा गया this remarks is equally applicable to those who waste too many words to express a to express a little idea. This remarks is equally applicable, ये जो रिमार्क है वो बराबर के तौर पर अप्लीकेबल होती है टू दोज, उनके लिए, who waste too many words, जो बहुत सारा शब्द क्या करते हैं, नष्ट करते हैं, वेस्ट करते हैं, to express a little idea, छोटे से विचार को क्या करने के लिए, अभिव्यक्त करने के लिए या व्यक्त करने के लिए। सो नहीं, in their nonsense and they fail to impress others. और कहा गया कि बहुत सारा कुछ बोल भी दिए, उसे ज्यादा बोलने के चक्कर में जो काम बन रहा था वो क्या हो गया, बिगड़ गया। They use a dozen words where only one can serve the purpose. मतलब कहा गया दर्जनों शब्द बोल गए जबकि एक ही शब्द बोल देते। क्या, विडो, देखिए विडो मतलब क्या है, हुज हस्बैंड इज डाइड।
आया समझ नहीं? Such purpose badly need the study and practice of one word substitution. This chapter helps. अब देखिए यहाँ पर आपको लिखा गया what is the importance of the chapter. This chapter helps you to be brief and clear in their expression. मतलब किसी चीज को हमको संक्षिप्त और स्पष्ट अभिव्यक्ति के लिए में मदद करता है यह चैप्टर। आगे लिखा है this chapter will be useful to you even later stage when they have to practice the art of précis writing. अभी आगे आप लोगों को जो प्रेसी राइटिंग बताया जाएगा, प्रेसी राइटिंग का मतलब होता है सार संक्षेपण। जब किसी पैराग्राफ को हम पढ़ लेते हैं, पढ़ने के बाद उसका जब हमको सारांश लिखना होता है, सार लिखना होता है, ठीक है, उसी को हम प्रेसी राइटिंग बोलते हैं। ये आपके आईएएस एग्जाम में आता है, लिखने के लिए आता है। कभी आप सीडीएस का एग्जाम देते हैं उसमें आता है। आगे समझ नहीं, और मतलब ढेर सारे एग्जाम्स हैं जहां पर कि पैराग्राफ राइटिंग का सार संक्षेपण आता है, उसको आप लिखते हैं। हिंदी में भी आता है, इंग्लिश में लिखने के लिए आता है। यहाँ पर हम कुछ एग्जाम्पल्स दे रहे हैं, आप लोग उसको पढ़ेंगे, याद करेंगे। जैसे a mixture of different metals, a mixture of different metal मतलब विभिन्न धातुओं का जो मिक्सचर होता है उसे हम क्या बोलते हैं, Alloy बोलते हैं। अयस्क आप लोग सुने होंगे। रॉ मटेरियल भी होता है, रॉ मतलब किसी चीज़ का जो पार्ट होता है अयस्क होता है, क्योंकि उसमें विभिन्न धातुएं मिली होती हैं एक साथ में। इसके बाद लिखा है a van for carrying patients, मतलब एक वैन जिसमें पेशेंट को ले जाया जाता है, Ambulance कहलाता है, आपको पता है। इसके बाद लिखा है पेरेंट्स ऑफ पेरेंट्स, मतलब माता पिता के माता पिता, Ancestors कहलाते हैं। अगला लिखा गया टू इंक्रीज द स्पीड, गाड़ी की क्या करना है, स्पीड को तेज करना है, तो हम क्या करते हैं, एक्सेलरेट करते हैं, तो एक्सेलरेटर हो गया, एक्सेलरेट करना हो गया। इसके बाद लिखा है पांचवा कंसर्न विथ beauty, मतलब जो जिसका संबंध किससे हो, सुंदरता से हो, उसे हम Aesthetic कहते हैं। इसी की एक विधा है लिटरेचर में जिसे एस्थेटिसिज्म कहा जाता है, ठीक है, मतलब जिसे हम सौंदर्य शास्त्र बोलते हैं, उसको आपको पढ़ना है। तो यहाँ इस चैप्टर के तहत आप लोगों को इतनी चीज़ों को नोट भी कर लेना है वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में, और उसके बाद याद करना है बीच-बीच में जैसे जैसे आपको भेजा जाता रहेगा आप लोग इसे लर्न करेंगे। और जैसे जैसे हम मान लीजिए वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन आगे भेजेंगे एग्जाम्पल के तौर पर, तो आप लोग उसको इसमें इंक्लूड करते चलिएगा। Okay, thank you for this class.